Hello everyone, welcome to this channel. I am CS Ritu. आज का वीडियो है vedanta लिमिटेड पे। vedanta लिमिटेड से रिलेटेड मार्केट क्लोज के बाद एक बड़ी न्यूज़ आई है। सेबी का एक ऑर्डर आया है vedanta लिमिटेड के लिए, जिसमें कि सेबी ने vedanta लिमिटेड को 78 करोड़ की पेमेंट करने का डायरेक्ट किया है कैर्न यूके होल्डिंग्स लिमिटेड को। क्या है ये पूरा मैटर, कल इस न्यूज़ का स्टॉक में क्या इंपैक्ट देखने को मिल सकता है, ये जानेंगे हम आज के इस वीडियो में। इसके अलावा एक न्यूज़ vedanta की subsidiary company Hindustan zinc limited से रिलेटेड भी आई है। न्यूज़ ये आई है कि Hindustan zinc लिमिटेड के डीमर्जर के लिए उसको गवर्नमेंट का गो अहेड नहीं मिलेगा। इन दोनों न्यूज़ को चलिए जानते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा ताकि हमें मोटिवेशन मिले। सो यहाँ पर न्यूज़ ये आई है कि सेबी ने ऑर्डर किया है vedanta लिमिटेड को कैर्न को 77.6 करोड़ पे करने के लिए। सेबी ने vedanta लिमिटेड को ये डायरेक्शन दिया है 76 पेज के एक ऑर्डर में, और vedanta लिमिटेड को सेबी ने ये भी कहा है कि ये पेमेंट vedanta लिमिटेड को within 45 days of the order करनी है, अदरवाइज सेबी फर्दर एक्शन लेगा vedanta लिमिटेड के अगेंस्ट। इसके अलावा सेबी ने नवीन और प्रिया अग्रवाल को मार्केट एक्सेस करने से भी बार किया है। सो ये है सेबी का वो फाइनल ऑर्डर जो आज ही आया है vedanta और कैर्न यूके होल्डिंग्स लिमिटेड के मैटर में। यहाँ पर हम देख सकते हैं 11 नोटिस ही हैं जिसको सेबी ने इस ऑर्डर में डायरेक्शंस दिए हैं। इस मैटर के बैकग्राउंड की बात करें तो ये मैटर रिलेटेड है non payment of dividend to Cairn UK Holdings Limited से। vedanta लिमिटेड ने dividend की पेमेंट नहीं करी है कैर्न यूके होल्डिंग्स लिमिटेड को, इससे रिलेटेड ये मैटर है। Securities and Exchange Board of India SEBI को एक कंप्लेंट रिसीव हुई थी 13 अप्रैल 2017 को Cairn UK holdings limited CUHL से, जिसमें कि CUHL का ये कहना था कि कैर्न इंडिया लिमिटेड, जिसका मर्जर हुआ था vedanta लिमिटेड के साथ, उसने नॉन पेमेंट ऑफ dividend किया है 340 करोड़ का कैर्न यूके होल्डिंग्स लिमिटेड को। और ये नॉन पेमेंट ऑफ dividend हुआ था 18 करोड़ इक्विटी शेयर्स के अगेंस्ट, जो कि CUHL Cairn India limited के होल्ड करता था। बट सितंबर 14, 2017 में सेबी ने ये इंटीमेट किया था CUHL को कि कैर्न इंडिया लिमिटेड ने अपने एक्शन रिपोर्ट में ये बताया है, जो कि उसने सबमिट की है जून 28, 2017 को, कि उसने सारे आउटस्टैंडिंग dividend पे कर दिए हैं CUHL से रिलेटेड जो भी हैं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को। और इसके बाद सेबी ने CUHL की इस कंप्लेंट को क्लोज कर दिया था। बट CUHL ने सेबी के इस कम्युनिकेशन के बाद इस मैटर में अपील फाइल करी honourable securities appellate tribunal SAT के साथ, और सैट ने ये डायरेक्शन दिया सेबी को कि वो CUHL की इस कंप्लेंट को रिकंसीडर करे और इससे रिलेटेड अप्रोप्रिएट ऑर्डर पास करे। इसके बाद ऑनरेबल सैट के डायरेक्शन में सेबी ने इस मैटर को री एग्जामिन किया, लेकिन यहाँ पर भी सेबी को CIL यानी कि कैर्न इंडिया लिमिटेड के अगेंस्ट कोई भी नॉन कंप्लायंस, कोई भी वायलेशन नहीं मिला। उसके बाद CUHL ने अपील नंबर 2 फाइल करी 2021 में ऑनरेबल सैट के साथ, फिर से सेबी के इस डायरेक्शन के अगेंस्ट कि सेबी को कोई भी वायोलेशन नहीं मिला है कैर्न इंडिया लिमिटेड के अगेंस्ट। और यहाँ पर सिक्योरिटीज अपीलेट ट्रिब्यूनल ने 5 जुलाई 2022 को फिर से ये डायरेक्शन दिया सेबी को कि वो इंक्वायरी करे इस मैटर में।
उसके बाद Securities and Exchange Board of India ने अपील फाइल करी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के साथ सेट के 5 जुलाई 2022 के ऑर्डर के अगेंस्ट। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर पास किया डेटेड 14 अक्टूबर 2022 और सभी को टाइम दिया कि वो अपने इन्वेस्टिगेशन को कंप्लीट कर सके within six month from the date of the order. उसके बाद सेबी ने फिर से एक एप्लीकेशन मूव करी सुप्रीम कोर्ट में dated 14 October 2022 extension of time के लिए। सिक्स मंथ्स का एक्सटेंशन सेबी ने फिर से मांगा फाइनल ऑर्डर पास करने के लिए इस मैटर में, और ऑनरेबल सेट और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्शंस के कंप्लायंस करते हुए सेबी ने इन्वेस्टिगेशन करी कि क्या कैर्न इंडिया लिमिटेड ने कंपनीज एक्ट 2013 एलओडीआर रेगुलेशन के प्रोविजंस को वायोलेट किया है dividend विदहोल्ड करके सीयूएचएल के from the period January 22 2014 to June 20 2017। SEBI के अकॉर्डिंग सीआईएल यानी कि कैर्न इंडिया लिमिटेड के सीयूएचएल को ये dividend पेमेंट होनी थी। Dividend पेमेंट थी अराउंड 66 करोड़ की और यहाँ पर इंटरेस्ट भी लेवी हुआ है डिलेड पेमेंट का। तो टोटल डायरेक्शन दी है सेबी ने यहाँ पर 77 करोड़ के dividend की पेमेंट के लिए। बहुत ही डिटेल्ड ऑर्डर है ये, बहुत सारी हियरिंग्स हुई हैं इस मैटर में। 76 पेज का ये ऑर्डर है। ये फाइनल डायरेक्शन है जो इस ऑर्डर में सेबी ने vedanta लिमिटेड और अदर नोटिस को दी हैं। सेबी ने सबसे पहले नोटिस नंबर वन यानी कि vedanta लिमिटेड को ये डायरेक्ट किया है कि वो सीयूएचएल यानी कि कैर्न यूके होल्डिंग्स लिमिटेड को 77.62 करोड़ की dividend पेमेंट करेगी विद इंटरेस्ट ऑफ 18% और ये पेमेंट vedanta लिमिटेड को सीयूएचएल को करनी है within 45 days from the date of this order. ये ऑर्डर आज पास हुआ है 12 मार्च को, सो आज से विद इन 45 डेज तक vedanta लिमिटेड को ये पेमेंट करनी है। इसके बाद सेबी ने ये भी डायरेक्शन दिया है कि नोटिस 225 जो कि इस ऑर्डर में है वो सिक्योरिटी मार्केट को एक्सेस नहीं कर पाएंगे, वो कोई भी बाइंग, सेलिंग और डीलिंग इन सिक्योरिटीज नहीं कर पाएंगे for a period of two months. Notice 225 है मिस्टर नवीन अग्रवाल जो कि कंपनी के चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर हैं। नोटिस थ्री है मिस्टर तरुण जैन जो कि कंपनी के होल टाइम डायरेक्टर हैं। नोटिस फोर है मिस्टर थॉमस एल्बनीज जो कि कंपनी के होल टाइम डायरेक्टर और सीईओ हैं। और नोटिस नंबर फाइव है मिस्टर जी आर अरुण कुमार जो कि कंपनी के होल टाइम डायरेक्टर और सीएफओ हैं। नोटिस नंबर टू टू फाइव को सेबी ने बार किया है टू मंथ्स के लिए सिक्योरिटी मार्केट को एक्सेस करने के लिए। इसके अलावा थर्ड डायरेक्शन सेबी ने ये दिया है कि नोटिस नंबर सिक्स टू इलेवन वो भी सिक्योरिटी मार्केट को एक्सेस नहीं कर पाएंगे for a period of one month from the date of coming into force of this order. Notice six to eleven इस ऑर्डर में हैं Miss Priya Agarwal, Mister K Venkataraman, Mrs Lalita D Gupta, Mister Aman Mehta, Mister Ravikant और मिस्टर एडवर्ड टी स्टोरी। और सेबी ने यहाँ पर यह भी कहा है इनकेस नोटिस नंबर वन यानी कि vedanta लिमिटेड ने ये पेमेंट नहीं करी within 45 days from date of this order, SEBI appropriate action लेगा vedanta लिमिटेड के अगेंस्ट इस फेलियर के लिए। सो ये है पूरा मैटर जिसकी वजह से सेबी ने ऑर्डर पास किया है 77 करोड़ की पेमेंट करने का vedanta लिमिटेड को। मेरे व्यू के हिसाब से एक बड़े अमाउंट की पेमेंट है जो vedanta लिमिटेड को करनी है। देखते हैं इसका क्या इम्पैक्ट कल स्टॉक में होता है। आपका क्या व्यू है, इसका क्या इम्पैक्ट होगा स्टॉक पे, कमेंट करके अपना व्यू हमें ज़रूर बताइए। इसके अलावा vedanta की subsidiary company Hindustan zinc limited से रिलेटेड भी आज एक न्यूज़ आई है।
Hindustan zinc limited भी vedanta की तरह ही अपने बिजनेस को डीमर्ज करना चाहती है तीन बिजनेस वर्टिकल में। Hindustan zinc लिमिटेड के डीमर्जर से रिलेटेड ये न्यूज़ आई है। न्यूज़ रिपोर्ट्स के हिसाब से government of India Hindustan zinc limited के डीमर्जर को अपना अप्रूवल नहीं दे सकती है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का अप्रूवल इस डीमर्जर के लिए इसीलिए इंपॉर्टेंट है because, because vedanta लिमिटेड के बाद सबसे बड़ा स्टेक Hindustan zinc लिमिटेड में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है। न्यूज़ रिपोर्ट्स के हिसाब से इस न्यूज़ का कंफर्मेशन Hindustan zinc लिमिटेड या vedanta लिमिटेड की तरफ से अभी नहीं आया है। न्यूज़ रिपोर्ट्स के हिसाब से government of India Hindustan zinc limited के डीमर्जर को अपोज कर सकती है, क्योंकि गवर्नमेंट का ये व्यू है कि इस रीऑर्गेनाइजेशन से अननेसेसरी कॉम्प्लिकेशन होगी और कोई वैल्यू एडिशन नहीं होगा। Hindustan zinc लिमिटेड के बोर्ड ने ये डीमर्जर अप्रूव किया था 29 सितंबर 2023 की बोर्ड मीटिंग में। Hindustan zinc लिमिटेड अपने बिजनेस को तीन वर्टिकल्स में डीमर्ज करना चाहती है। जिंक एंड लेड बिजनेस अलग होगा, सिल्वर बिजनेस अलग होगा और रिसाइकलिंग बिजनेस भी अलग होगा वैल्यू अनलॉकिंग करने के लिए। लेकिन गवर्नमेंट का यहाँ पर ये कहना है कि दो की वर्टिकल हैं जो Hindustan zinc लिमिटेड के, वो वैसे भी साथ में ही माइन किए जाते हैं और उनका सेपरेशन करना भी डिफिकल्ट होगा, इसीलिए गवर्नमेंट इस डीमर्जर को अपोज कर सकती है। और यहाँ पर Hindustan zinc लिमिटेड के लिए गवर्नमेंट का अप्रूवल इंपॉर्टेंट है because as I have already told government का एक मेजर स्टेक है Hindustan zinc लिमिटेड में। सो ये है दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो vedanta और Hindustan zinc लिमिटेड से रिलेटेड आई हैं। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिए ताकि हमें मोटिवेशन मिले। चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.